पुलिस ने PLFI के तीन उग्रवादियों को गिरफतार कर भेजा जेल जारखन के लोहर दगा जिले में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन PLFI के तीन उग्रवादियों को पुलिस ने गिरफतार किया है गिरफतार उग्रवादियों के पास से एक सुतली बम तीन बाइक वदो मोबाइल बरामद हुए हैं इस संबंद में SPR कुमार ने सोंबार को प्रेस कॉंफरेंस आयोजित कर ये जानकारी दी उन्होंने बताया कि इनके पास से विस्पोटक सामगरी भी बरामत की गई है SPR राम कुमार ने बताया कि गिरफतार अभ्यूगतों में सिनह थाना शेत्र के बकसा दीपा निवासी 26 वर्षिये प्रवीन कुमार उर्फ दिलिब कैरा थाना शेत्र के चेरिमा गाउनिवासी 21 वर्षिये राम प्रवेश कुमार सिंग राची जिले के नरकोपी थाना अंतरगत करगे गाउनिवासी 20 वर्षिये सुनील कुमार साहू उर्फ मनोश का नाम शामिल है PLFI के गिरफतार उगरवादियों के पास से पुलिस ने विसफोटक सामगरी बरामत की है इन में एक सुतली बम, एक काला रंग का पैर्शन प्रो मोटरसाइकल, एक काला नरंगी रंग का बिना नंबर प्लेट का KTM बाइक, एक आसमानी काला रंग का पल्सर 220 मोटरसाइकल, एक वीवो कमपनी का टच स्क्रीन मोबाइल एवं एक रियलमी कमपनी का टच स्क्रीन पूर्वक पूर्ण कर अपना परिच्चाए एक सुखद आरामदायक युम सुधाय युक्त पार्टी लॉन में दर्श करा चुका है